गैजर ये है मेरे हाथ में एक सीलिंग फैन का कैपेशिटर और गैज ये जो कैपेशिटर होता है इसका काम फैन को राउंड कराना होता है मतलब ये जो हमारा capacitor है वो fan को starting करने का काम करता है उसके बाद ही हमारा जो ceiling fan है वो चकता है लेकिन गाईजार क्या होगा अगर हम ceiling fan के अंदर इतने भूँत सारे capacitor लगागे क्या जो हमारा ceiling fan है वो एकदम से speedos की ज़्यादा हो जाएगी या फिर क्या होगा मतलब एक capacitor लगाने पर हमारा fan दिखाते हैं किस तरह से चलता है उसके बाद ये वाले सारे capacitor लगा करके देखेंगे के fan हमारा कितनी speed से चलता है चलेंगे शुरू करते हैं हमारे जो fan है वो single capacitor पर इतनी तेज चल रहा है देख सकते हैं उसकी कि यह वाला और गया दम की वार देखो हमने पूरे आठ capacitor में लगा दिए और देखते हैं पंका क्या करता है वाई साहब तो चालू करते हैं थ्री टू वन पंका चालू पंके को क्या हो गया भई और गाई यार इस पंके को क्या हो गया भाई साहब तो गाई जयार हमने जो ऐसा सोचा था वैसा नहीं हुआ हमारा तो जो फैंड है सिंगल कैपिस्टर पे चल रहा था उससे भी भाई साहब धीमे धीमे चलने लग गया हम तो सोच रहे थे कि फैंड जो है जादा कैपिश्टर लगाने के बाद एक दम से तेज चलने लगेगा तो भाई साहब देखते हैं इसमें चेंजिंग करके उसके बाद देखेंगे फैंड की इस बीड है तो गाइज अब की बार है मेरे पास दो एक तो और इसमें लगा और देखते हैं ऐसे लगालेका है तो गैस आपकी बार मैंने फैंड निगा लिंए और आप देखते हैं क्या उता है आइ हुआ है तो गई देखो फैन हमआ चलने लग गया और गाई जब की बार देखो जो फैन की स्पीड़ है वह कितनी अक्छे से चल गई है मतलब भाई साब आठ हमने जो आठ नगा थे उससे हमारा फैन वर्क नहीं कर राता और दो के स्पीटिर ने तो पेले से ज्यादा बढ़ लगाना मतलब कुछ नहीं होता है जो हमारा फैन है एक के लिए बना है तो उसमें एक ही कैपिस्टर लगाए जाएगा ज़्यादा फैन जारा तेज नहीं चलेगा बलकि वह जल सकता है आज का जो हमारा एक्स्प्रिमेंट है वो कैसा ला कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक कि लिए जय हैं